राय साहिब का घर मंदिर वाली गली में नहीं बल्कि गंगा के किनारे था। वो घर गंगा के किनारे न होता तो मुझे कमरे की खिड़कियों से गंगा के दर्शन कैसे होते? अब आप पूछेंगे ये कब की बात है? आराम से बैठकर सुनिए। बहुत खुशहाली का ज़माना था। एक पैसे में तीन सौदे आ जाते थे। आठ दिन, नौ मेले वाली बात समझिए। एक रुपये के पंद्रह सेर बासमती आ जाती थी। दो रुपये का सोलह सेर दूध। रुपये की छह मन लकड़ी। रुपये का एक मन कोयला। छह आने गज लट्ठा। सात पैसे गज बढ़िया मलमल और यकीन कीजिए दस रुपये में बहुत बढ़िया रेशमी साड़ी मिल जाती थी। इसलिए राय साहिब बोले, मज़े से रहिए, जब तक आपका दिल भर न जाए। घर के सामने एक पीपल का दरख्त खड़ा था जिसने सैकड़ों बाहें फैला रखी थी। मुझे हमेशा यही महसूस होता था कि गंगा ने इस पीपल से वही बात कह रखी थी जो राय साहिब ने अपने मेहमान से। राय साहिब की जबानी पता चला कि उसे उनके परदादा ने यहाँ लगाया था। वाकई ये पीपल बहुत बूढ़ा था और इसके तने पर इसकी उम्र का हिसाब लिखा हुआ था। राय साहिब की उम्र उस वक्त तीस पैंतीस के बीच में होगी। जरा सी बात पर वो दांत निकाल कर हंस पड़ते और जोर देकर कहते, आदमी का मन भी तो हर वक्त पीपल के पत्ते की तरह डोलता रहता है। कभी वो ये शिकायत करते, मूसलाधार बरखा से तो पीपल की खाल उतरने लगती। कभी कहते, यही तो संसार की लीला है। रात भर की शबनम को सूरज की पहली किरणें आकर पी जाती हैं। मैं अक्सर मंदिर वाली गली में घूमने निकल जाता और वापस आकर कभी राय साहिब से उसकी तारीफ करता तो वो कहते, वहाँ क्या रखा है? आने जाने वालों के धक्के तो हमें नापसंद हैं और वो भी भांत भांत के पंछी मिलते हैं। भांत भांत के चेहरे, भांत भांत के लिबास। अब दूर दूर के यात्री अपना लिबास कहाँ छोड़ आए, राय साहिब? मैं संजीदा होकर जवाब देता, और उन बेचारों के चेहरे मोहरे जैसे हैं वैसे ही तो रहेंगे। वो खिलखिलाकर हंस पड़ते। किसी ने भानुमति का कुंबा देखना हो तो मंदिर वाली गली का एक चक्कर लगाए। वहाँ जगह जगह के लोगों को एक साथ घूमते देखकर मुझे तो ये शक होने लगता है कि ये एक ही देश के लोग हैं। ये तो ठीक है राय साहिब। मैं बहस में उलझ जाता, बंगाली, महाराष्ट्री, गुजराती और मद्रासी अलग अलग हैं तो अलग अलग ही तो नजर आएंगे। अपना अपना रूप और रंग ढंग घर में छोड़कर तो तीर्थ यात्रा पर आने से रहे। राय साहिब के साथ बातें करने से ज़्यादा लुत्फ मुझे मंदिर वाली गली के छह सात चक्कर लगाने में आता था। मेरा तो यकीन था कि बनारस की रौनक मंदिर वाली गली से है। उसमें मेरा जहन माजी की भूल भुलैया में घूमने लगता और मेरे जहन की पुरानी संस्कृत कहावत गुदगुदाने लगती, जिसे कहीं भी ठोर ठिकाना न हो, उसके लिए काशी ही आखिरी ठिकाना है। मंदिर वाली गली में पूजा के सामान और औरतों के सिंगार में काम आने वाली चीज़ों की दुकानें ही ज़्यादा थीं।
सवेरे से चावल का दाना भी मुंह में नहीं गया, बाबू। कहने वाले भिखारी कदम कदम पर यात्रियों का ध्यान खींचते थे। वहां हर किस्म के यात्री चलते फिरते नजर आते और हर उम्र के भिखारी रसीली आंखें और खूबसूरत होंठ और ठोड़ी पर तिल रूप की ये झलक यात्रियों और भिखारियों में यकसा तादाद में तलाश की जा सकती थी। एक पैसा बाबू कहकर भीख मांगने वाली जानती थी कि एक पैसा में तीन सौदे आ जाते हैं और भिखारन का ये तजुर्बा भी जैसे मंदिर वाली गली का एक अहम तजुर्बा हो। गप्पे हाँकने में यात्री और भिखारी बराबर थे। पूजा के फूल और हाथी दांत की कंघियां बेचने वाले दुकानदार गाहक से एक दो पैसे ज्यादा वसूल करने के ढंग सोचते रहते। यूं मालूम होता कि मंदिर वाली गली की आंखों में कृतज्ञता भी है और लापरवाही भी। यात्रियों के किसी कुनबे की कोई नौजवान लड़की अपनी दो चोटियों में से एक को आगे ले आती या जिस्म सुकेड़ कर चलती या अंगड़ाई के अंदाज में महराब सी बना डालती, तो ये मंजर देखकर मुझे महसूस होता कि मंदिर वाली गली की आप बीती में ये तफसील भी बड़े खूबसूरत अंदाज में दर्ज हो गई। इसी तरह कोई भिखारन निचला होंठ दांतों तले दबाकर किसी भागवान यात्री औरत का सिंगार देखती रह जाती और फिर अपनी मैली कुचली साड़ी के बावजूद सीना तान कर किसी दुकान के आईने में अपना रूप देखकर मुस्करा उठती तो ये बात भी मंदिर वाली गली की दास्तान में कलमबंद हो जाती। ये सब बातें मैं राय साहिब को सुनाता और वो कहते, चौखटा मंदिर वाली गली का है और तस्वीर आपके मन की। हम क्या बोल सकते हैं? ये तो कैमरे की आंख ने नहीं, आपके दिमाग की आंख ने देखा। राय साहिब की बहुत जायदाद थी। स्याह पत्थर के खरल में वो हाजमे की गोलियां बनाने की दवा बड़ा शौक से बैठे घूंटते रहे। इस दवा का नुस्खा उनके पड़दादा छोड़ गए थे और ताकीद कर गए थे कि इनकी तरफ से हाजमे की गोलियां मंदिर वाली गली में यात्रियों को मुफ्त तकसीम की जाया करें। इनके पड़दादा ने ये वसीयत भी कर रखी थी कि खरल में दवा घूंटने का काम नौकरों से हरगिज न कराया जाए। उसमें शुद्ध गंगा जल पड़ता था और गंगा घाट की काई भी एक खास मिकदार में डालते थे। ये काम करते वक्त राय साहिब स्याह पत्थर के उस खरल की कहानी सुनाने लगते। उसे उनके परदादा जगन्नाथपुरी से लाए थे। जिस कारीगर ने ये खरल बनाया था, उसने चारधाम की यात्रा कर रखी थी और राय साहिब के परदादा से उसकी पहली मुलाकात बनारस की इस मंदिर वाली गली में ही हुई थी। शादीशुदा जिंदगी के सात बरस गुजारने के बाद राय साहिब के एक बेटा हुआ। उसका नाम उन्होंने रूपम रखा। पंजों के बल चलने वाला रूपम मेरे साथ खूब हिल मिल गया। वो मुझे दूर से ही पहचान लेता। वाकई रूपम बहुत हंसमुख था। मैं उसे उठा लेता और उसके हाथ मेरी ऐनक की तरफ उठ जाते। राय साहिब कहते, बेटा, उनकी ऐनक टूट गई तो पैसे हमें ही भरने पड़ेंगे। मुझे महसूस होता कि पीपल के दरख्त ने राय साहिब का ये मजाक भी उसी तरह नोट कर लिया जैसे मंदिर वाली गली यात्रियों, दुकानदारों और भिखारियों की दास्तान कलमबंद करती रहती थी। राय साहिब हंसकर कहते, रूपम को भी उसी तरह अपने हाथ से स्याह पत्थर के इस खरल में हाजमा की गोलियों की ये दवा घोटनी पड़ा करेगी। बड़ों की रीत को वो छोड़ थोड़ी देगा। और वो हाथ उठाकर पीपल की तरफ देखते हुए जैसे दिल ही दिल में किसी मंत्र का जाप करने लगते।
जैसे पीपल से कह रहे हों, तुम तो तब भी होगे पीपल देवता, जब हम नहीं होंगे, देखना हमारे रूपम को समझाते रहना कि खानदान की रीत को छोड़े नहीं। कभी कभी दवा घोंटते हुए राय साहिब ये बोल अलापते, एक मास में गरहन जो दुई तो ही अन्न महंगू हुई। मैं हंस कर कहता, आपको क्या परवाह है राय साहिब, भले ही एक महीने में दो गरहन लगने से अन्न महंगा हो जाए, आपके बुजुर्ग जो जायदाद छोड़ गए उस पर चार रोज की महंगाई भला क्या असर करेगी। बात तो सारी दुनिया की है, अपनी ढाई ईंट की अलग मस्जिद का किस्सा थोड़ी ही है। राय साहिब की आंखें चमक उठती और वो दोनों बाजू खरल से उठाकर पीपल की तरफ देखने लगते, जैसे उसे भी अपने जज्बात में शरीक करना चाहते हों। कभी वो सोना उगलने वाली ज़मीन का किस्सा ले बैठते तो कभी केसर कस्तूरी का बखान करने लगते, जिनकी सुगंध उन्हें बेहद अच्छी लगती थी। ज़मीन पर आलती पालती मार कर बैठना ही उन्हें ज़्यादा पसंद था। धूप में चमकता हुआ गंगा जल उनके तखियुल को हिमालय की तरफ मोड़ देता जहां से गंगा निकलती थी। वो गंगा की तारीफ करते, जो बनारस पर खासतौर पर मेहरबान थी। गंगा के पक्के सीढ़ियों वाले घाट न जाने कितने पुराने थे, क्या मजाल गंगा उन्हें बहाकर ले जाए। हालांकि वो चाहती तो उसके लिए ये कोई मुश्किल काम न था। गंगा को गुस्सा आ जाता तो वो सारे बनारस को जिंदा निगल सकती थी। ये सब गंगा मैया की दया दृष्टि है कि वो हमें कुछ नहीं कहती। राय साहिब खरल में दवा घूंटते हुए पुराना बोल सुनाते, रांड, सांड, सीढ़ी, सन्यासी, उनसे बचे तो सो दे काशी। फिर राय साहिब की नज़र मेरी तरफ से हटकर जैसे पीपल के पत्ते गिनने लगती। मैं कहता, न पीपल के पत्ते गिने जा सकते हैं राय साहिब, न गंगा की लहरें। माँ का दूध पीते वक्त रूपम का मुंह सीपी सा बन जाता है। राय साहिब मौजू बदल कर कहते, देखिए रूपम इतना लाडला कैसे न हो। जब वो सात बरस के इंतजार के बाद पैदा हुआ, मैं अक्सर अपनी श्रीमती से कहता हूँ, देखो भाई, रूपम को जल्द अपना दूध छुड़ाने का जतन न करना। और फिर तो वो गोया माँ के दूध पर व्याख्यान शुरू कर देते और न जाने किस किस शास्त्र से हवाले ढूंढ कर लाते। रूपम की जन्मपत्री की बात छिड़ने पर राय साहिब कहते, सब ठीक ठाक रहा। उस समय न आंधी आई न गरहन लगा। समय आने पर वो दुनिया में अपना लोहा मनवा के रहेगा। कहते कहते वो एकदम जज्बाती हो जाते। बड़ा होने पर रूपम को मैं एक ही नसीहत करूंगा कि जिस हांडी में खाए उसी में छेद न करे। मैं कहता, चलती का नाम गाड़ी है राय साहिब। राय साहिब बैठे बैठे किसी राग का आलाप शुरू कर देते और फिर बताते, राग कोई भी बुरा नहीं होता, हर राग की अपनी खूबियां हैं। गाने वाले का कमाल इसमें है कि वो फिजा पैदा कर दे। अब ये मेरा कमाल था कि मैं जब चाहता बात का रुख मंदिर वाली गली की तरफ मोड़कर मंदिर की फिजा पैदा कर देता।
कभी मैं कहता, एक बात है राय साहिब, मंदिर वाली गली में जब मैं किसी को टांगे अकड़ा चलते देखता हूँ तो मेरा दिमाग उस शख्स के बारे में ये फैसला किए बिना नहीं रहता कि वो बेसोच और सख्त शख्सियत का मालिक है। कभी मैं कहता, राय साहिब, मंदिर वाली गली के मुताले से मैं इस नतीजे पर पहुँचा हूँ कि जब वहाँ कोई औरत एड़ी पर जोर देकर पाँव घसीट कर चलती है तो समझ लीजिए कि उसे तगय्युर बिल्कुल नापसंद है और मौक़ों से लाभ उठाने की बात सोचते हुए उसे हमेशा एक झिझक सी रहती है। राय साहिब कहते, अब ये बात तो और जगह भी सच होगी, एक मंदिर वाली गली में ही तो नहीं। मैं अपनी ही धुन में कहता, मंदिर वाली गली में चक्कर काटते हुए मेरे मुताले में ये बात भी आई है राय साहिब, किसी की लड़खड़ाती चाल साफ पता देती है कि उस बेचारे में कुव्वत इरादी की एकदम कमी है। मैं बार बार रट लगाता, मंदिर वाली गली ने ही मुझे सिखाया कि एक खुली हुई मुस्कुराहट के पीछे कुव्वत और खुलूस का हाथ रहता है। और राय साहिब, मंदिर वाली गली में पूजा या सिंगार का सामान खरीदने वालों के बीच जब भी मैंने किसी मान न मान, मैं तेरा मेहमान किस्म के शख्स को दूसरों की गुफ्तगू में बेकार की दखलंदाजी करने का आदी पाया तो मैं इसी नतीजे पर पहुंचा कि उस शख्स को अपने ऊपर बिल्कुल भरोसा नहीं है। राय साहिब शोहरत के भूखे थे न दौलत के। बड़ी तेज़ी से बात करते थे और अपने नज़रिए पर डटे रहते। गंगा की अजमत के वो कायल थे और बनारस की तारीख में सबसे ज़्यादा गंगा का हाथ देखते थे। गंगा की तारीफ में राय साहिब श्लोक पर श्लोक सुनाने लगते, जैसे कोई दर्जी दुपट्टे पर गोटे की मगजी लगा रहा हो। राय साहिब के घर मेहमान बने मुझे तीन हफ्ते से ऊपर हो गए थे। मेरे लिए ये बात कुछ कम अहमियत नहीं रखती थी कि मैं राय साहिब का मेहमान हूँ, क्योंकि हरेरा गहरा नत्थू खैरा तो उनका मेहमान नहीं हो सकता था। वाकई राय साहिब की मेहमान नवाजी के कदम जिंदगी के खुलूस में गड़े हुए थे। एक रोज़ जब मुझे राय साहिब के यहाँ रहते हुए सवा महीना हो गया था, राय साहिब सवेरे सवेरे मेरे कमरे में आए। मैंने देखा उनका रंग उड़ा हुआ था। क्या बात है राय साहिब? मैंने पूछा। राय साहिब ने आज पहली बार मेरी आंखों में आंखें डालकर कहा, बात ऐसी है कि बोलना भी मुश्किल हो रहा है, फिर भी बताना तो होगा। नहीं नहीं, कोई बात नहीं, आप यहीं रहिए, अपने मेहमान से भला मैं ये बात कह सकता हूँ। मैं समझ गया राय साहिब, मुझे यहाँ रहते सवा महीना हो गया, ये बहुत है, अब वाकई मुझे चला जाना चाहिए। राय साहिब मेरे सामने खड़े खड़े कबूतर की तरह फड़फड़ाए। उनकी आंखों में बेहद हमदर्दी थी, लेकिन उनके चेहरे पर बेबसी के आसार साफ दिखाई दे रहे थे। मुझे याद आया कि इससे पहले दिन दोपहर के वक्त जब मैं रूपम से खेल रहा था, रूपम की मां ने नौकरानी को भेजकर रूपम को मंगवा भेजा था। मैंने साफ साफ कह दिया, रूपम के माताजी को मेरे यहाँ रहने से कष्ट होता है तो मुझे वाकई यहाँ से चला जाना चाहिए। नहीं नहीं, हम आपको नहीं जाने देंगे। ये मेरा धर्म नहीं कि मेहमान चला जाए अपना काम पूरा किए बिना। वैसे अगर आप कुछ दिन के लिए हमारे मंदिर वाली गली के मकान में चले जाते तो ठीक था।
मेरा तो कोई खास काम नहीं। मंदिर वाली गली को भी बहुत देख लिया। अब वाकई मुझे यहाँ से चले ही जाना चाहिए। हम आपके रहने का इंतज़ाम कल से मंदिर वाली गली में कर देते हैं, कल से आप मान जाइए। वहाँ भी हमारा अपना मकान है और उसकी तीसरी मंजिल पर एक कमरा आपके लिए खाली कराया जा चुका है। नहीं, मैं वहाँ जाकर नहीं रहूँगा। आप यकीन कीजिए, मेरी तबीयत तो बनारस से भर गई है, अब तो मैं एक दिन भी नहीं रुक सकता। नहीं, आपको रुकना पड़ेगा। राय साहिब बार बार होठों पर जबान फेर कर उनकी खुशकी को चाटने लगते। वो बोले, आप चले गए तो हमें गंगा मैया का श्राप लगेगा। गंगा मैया के श्राप की तो इसमें कोई बात नहीं राय साहिब, ये तो हमारी आपकी बात है। राय साहिब हंसकर बोले, माफ़ कीजिए, शायद आप मुझे दब्बू टाइप का पतिदेव समझ रहे होंगे, जिसे अंग्रेजी मुहावरे में मुर्गी ज़दा खाविंद कहते हैं। मुझे ये बात ज़रा भी बुरी नहीं लगी। राय साहिब, मेरे ऊपर आपका एहसान है। ये और बात है कि हर चीज़ इतनी सस्ती है कि एक पैसे के तीन सौदे आ जाते हैं। हाँ तो आराम से बैठकर सुनिए। पूरे पच्चीस बरस बाद मुझे दोबारा बनारस जाने का मौका मिला और अब बहुत महंगाई का ज़माना था। कहाँ एक रुपये की पंद्रह सेर बासमती और कहाँ सवा रुपये सेर, कहाँ दो रुपये मन गेहूं और कहाँ सोलह रुपये मन। रुपये की पाँच सेर चीनी की बजाय पंद्रह आने सेर, रुपये का सोलह सेर दूध की बजाय बारह आने सेर, कहाँ रुपये की छह मन लड़ी, कहाँ साढ़े तीन रुपये मन, कहाँ रुपये का एक मन कोयला, कहाँ आठ रुपये मन, कहाँ छह आने गज लट, कहाँ डेढ़ रुपये गज, कहाँ सात पैसे गज बढ़िया मलमल, कहाँ दो रुपये गज, कहाँ दस पंद्रह रुपये की बढ़िया रेशमी साड़ी, कहाँ सौ सवा सौ रुपये की। ये महंगाई जैसे आज़ादी का सबसे बड़ा तोहफा था। आज मैं एक अदबी बुलावे पर बनारस गया था। पहला घर मुझे याद था जहां मैं पच्चीस बरस पहले ठहरा था। मैं पूछता पाछता वहां पहुंचा तो देखा कि वहां न वो घर है न वो पीपल का पेड़। पूछने पर पता चला कि वो घर और पीपल तो बहुत बरस पहले गंगा में बह गए। मेरे दिल और दिमाग में सनसनी सी दौड़ गई। राय साहिब अब दूसरी जगह चले गए थे। उनके पुराने पड़ोसी से उनका पता चलते देर न लगी। मैं वहां पहुंचा तो राय साहिब बहुत तपाक से मिले। पता चला कि रूपम का ब्याह हुए साढ़े तीन बरस होने को आए। अब तो रूपम का दो बरस का बेटा है। देखिए हम पोते वाले हो गए। राय साहिब हंसकर बोले। राय साहिब मुझे खाना खिलाए बगैर न माने। उनके चेहरे पर इंसानियत का जौहर साफ दिखाई दे रहा था। पुराने घर की बात चली तो राय साहिब ने ठंडी सांस भर कर कहा, उसे तो गंगा मैया ले गई और हमारे परदादा का लगाया हुआ पीपल भी गंगा में बह गया। मैं उठने लगा तो राय साहिब बोले, अब तो पच्चीस बरस पुरानी याद ऐसे है जैसे किसी खंडहर की दीवार जिसका पूरे का पूरा पलस्तर झड़ गया हो। मुझे तो आपकी मेहमान नवाजी में अभी तक नएपन की खुशबू आ रही है राय साहिब।
अरे भाई छोड़ो, मौसम की तरह हालात भी बदलते रहते हैं, राय साहिब ने तुच्छ आवाज में कहा। मैंने कहा, याद है न राय साहिब, उन दिनों एक पैसे के तीन सौदे आ जाते थे। जब मैं चला तो राय साहिब ने रूपम का पता लिखवा दिया जो उन दिनों मंदिर वाली गली में रहता था। लीजिए रूपम के नाम चिट्ठी लिखकर सारा वर्तमान हाल बता दूं उसे, नहीं तो वो कैसे जानेगा कि वो आपकी गोद में खेल चुका है। राय साहिब ने संजीदगी से कहा, देखिए, मैंने चौदह सत्रों में सारी बात लिख डाली। मैं मंदिर वाली गली में पहुंचा तो यूं महसूस हुआ कि महंगाई के बावजूद कुछ भी नहीं बदला और वो संस्कृत कहावत फिर से मेरे जहन को गुदगुदाने लगी, जिसे कहीं भी ठिकाना न मिले उसे काशी ही आखिर ठोर। रूपम राय साहेब की चिट्ठी पढ़कर अपनी बीवी को बुला लाया और मां की गोद से निकलकर नन्हा शिवम झट मेरे पास चला आया। रूपम बोला, आप तो मंदिर वाली गली के पुराने प्रेमी हैं ना? देखिए, यही वो कमरा है जहां पच्चीस बरस पहले पिताजी आपको ठहराना चाहते थे। पिताजी ने लिखा है कि आपको गलतफहमी हो गई थी कि माताजी आपको हमारे गंगा घाट वाले घर में रखकर खुश नहीं है। उन्होंने तो आपका मंदिर वाली गली के साथ गहरा प्रेम देखकर ही ये चाहा था कि आप कुछ दिन इस गली में आकर भी रह जाएं। छोड़ो, वो पुरानी बात है। मैंने मुस्कराकर बात टाल दी। इससे भी कहीं ज्यादा याद रखने वाली बात यह है कि तब मुझे नन्हा रूपम मिला था, अब नन्हा शिवम। शिवम के हाथ में विश्वनाथ मंदिर का लकड़ी का छोटा सा मॉडल था जिसे वो हवा में उछाल रहा था। घर की बालकोनी में खड़े खड़े मैं जरा पीछे हट गया। मुझे डर था कि कहीं शिवम अपना लकड़ी का खिलौना नीचे मंदिर वाली गली में न गिरा दे। नन्हे शिवम की मां ने जल्दी जल्दी अपने सुसर का खत पड़ा और सर पर बनारसी साड़ी ठीक करते हुए वो बोली, अब देखिए, हम आपको यहाँ से जल्दी जाने नहीं देंगे। जो गलतफहमी आपको रूपम के माता जी के बारे में हुई वो शिवम के माता जी के बारे में तो नहीं हो सकती। मंदिर वाली गली में ऐसे ही उत्तर दक्षिण और पूरब पश्चिम का संगम हो रहा था जैसे मंदिर वाली गली भी किसी गंगा मैया की तरह पुकार रही हो, आओ यात्री, मेरी नई पुरानी लहरों में उतरो।